Hindi Sahitya quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें शेयर करें, लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों, आज हम करेंगे प्रमुख वाद, ठीक है, यानी कि सबसे पहले देखते हैं संस्कृत काव्य शास्त्र, ठीक है। तो वाद मीन्स क्या होता है? एक विचारधारा, ठीक है, यानी विचारधारा को हम वाद कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे संस्कृत काव्य शास्त्र, ठीक है। संस्कृत काव्य शास्त्र से संबंधित जो विचारधारा है पहले हम उस पर विचार करेंगे, फिर हम अन्य विचारधाराओं को देखेंगे, ठीक है। डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ हम विचारधारा देखेंगे और उनसे जिन व्यक्तियों का संबंध रहा है सिर्फ उनको देखेंगे, ठीक है। ये सिर्फ क्विक रिवीजन के है कि बस माइंड में आपको सेट हो जाए चीज़ें, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन में कहीं ना कहीं यही मिलती है, वहाँ आप थ्योरी याद नहीं रखते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले रस संप्रदाय, रस संप्रदाय, ठीक है, रस संप्रदाय से किसका संबंध है? तो दोस्तों भरत मुनि, ठीक है, भरत मुनि प्रवर्तक हैं किसके? रस संप्रदाय के, ठीक है। और भरत मुनि किस कौन से वाद के कवि हैं? तो दोस्तों संस्कृत काव्य शास्त्री कवि हैं कौन? भरत मुनि, ध्यान रखें ये चीज, ठीक है। तो अभी हम जो परंपरा देखेंगे पहले संस्कृत की देखेंगे, ठीक। तो रस संप्रदाय से किसका संबंध है? भरत मुनि का। अब दोस्तों देखते हैं अलंकार संप्रदाय, ठीक है। तो अलंकार संप्रदाय यानी कि जैसे हम आ, क्या बोलते हैं, भक्ति काल में हम देखते हैं, ठीक है, अलग अलग संप्रदाय बने हुए हैं, ठीक उसी तरह से संस्कृत में भी थे जो आचार्य पहले रहे हैं, तो उनमें भी संप्रदायों की परंपरा चली है, तो हम उसी के संबंध में यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन उस समय काव्य शास्त्र को लेकर थी चर्चा, ठीक है, तो ये उसी से संबंधित है। आगे देखते हैं अलंकार संप्रदाय। अलंकार संप्रदाय किसका है दोस्तों? तो मम्मट या फिर भामे, ध्यान रखना भामे का या फिर मम्मट का, ठीक है, भामे या मम्मट का संप्रदाय है अलंकार संप्रदाय। दोस्तों यहाँ मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगी, अगर मेरे से कहीं भी वीडियो में गलती हो रही है, कोई लाइन जो है मिसमैच हो रही है, ठीक है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है, क्योंकि जल्दी में चीज़ें की जा रही हैं, थोड़ा समय का अभाव है, इस वजह से जितना हो पा रहा है मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं आप तक चीज़ें पहुँचाऊँ, ठीक है। तो थोड़ा सा आप भी सहयोग दें, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं अलंकार संप्रदाय का संबंध किससे है? भामे या फिर मम्मट से, तो ध्यान रखें।
फिर है दोस्तों रीति संप्रदाय। रीति संप्रदाय से किसका संबंध है? तो दोस्तों आचार्य दंडी और वामन का। आचार्य दंडी और वामन का संबंध है रीति संप्रदाय से, ठीक है। फिर है ध्वनि संप्रदाय। ध्वनि संप्रदाय में अच्छी ट्रिक बताती हूँ आपको दोस्तों। देखो धा, ये धा जो आप देख रहे हैं ना, ठीक है, धा इसमें भी है और जो इनके आचार्य हैं इसमें इनके नाम में भी धा है, ठीक है। तो मैंने तो ऐसे ही याद किया है। तो ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है? आनंद वर्धन। आनंद वर्धन नाम याद रखें दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आनंद वर्धन, ठीक है। अगला देखते हैं दोस्तों। अब है दोस्तों वक्रोक्ति संप्रदाय। वक्रोक्ति संप्रदाय ये किसका है दोस्तों? कुंतक का। किसका? कुंतक का है वक्रोक्ति संप्रदाय, ध्यान रखना, ठीक है। वक्रोक्ति, ठीक है, कुंतक, ठीक है, ध्यान रखो, ठीक है, क्योंकि का है सेकंड क्या है, का है, व के बाद का है और का से कुंतक, ठीक है, ऐसे भी याद कर लो चाहो तो, ठीक है। वैसे तो नॉर्मल ही है, दो चार बार आप वीडियो देखेंगे ना चीजें अपने आप माइंड में सेट हो जाएंगी। तो वक्रोक्ति संप्रदाय किसका है? कुंतक का है, ठीक है। औचित्य संप्रदाय, औचित्य संप्रदाय के आचार्य कौन है? तो दोस्तों क्षेमेंद्र। क्षेमेंद्र का संप्रदाय है औचित्य संप्रदाय, ध्यान रखें औचित्य संप्रदाय से संबंध है क्षेमेंद्र का, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों अभी तक हमने देखी संस्कृत काव्यशास्त्र की परंपरा, तो अब देखते हैं हिंदी काव्यशास्त्र, ठीक है, हिंदी काव्यशास्त्र की परंपरा देखते हैं, थोड़ा सा शुरू करते हैं। रीतिवाद, रीतिवाद का संबंध किससे है दोस्तों? तो केशवदास से। रीतिवाद ध्यान रखना, वहां पे रीति था, रीति संप्रदाय था जिसका संबंध दंडी और वामन से था, लेकिन यहाँ पे रीतिवाद है, ठीक है, वो संप्रदाय था, ये रीतिवाद ध्यान रखना। और ये हिंदी के Reetikaal से संबंधित कवि हैं कौन? केशवदास। तो रीतिवाद से संबंध है केशवदास का। शुक्ल के अनुसार जो रीतिवाद से संबंध मानते हैं किसको मानते हैं? चिंतामणि को, क्योंकि शुक्ल ने चिंतामणि को ज्यादा महत्व दिया है केशवदास की अपेक्षा, ठीक है। तो ध्यान रखना, केशव शुक्ल के अनुसार रीतिवाद के प्रवर्तक आचार्य चिंतामणि है, लेकिन केशवदास माने जाते हैं अन्य आचार्यों के द्वारा, आलोचकों के द्वारा, ठीक है। तो ध्यान रखना, ऑप्शन देख लेना, उसके अकॉर्डिंग आप अपना आंसर लगा के आना, ठीक है। स्वच्छंदतावाद, स्वच्छंदतावाद, स्वच्छंदतावाद से किसका संबंध है? तो दोस्तों श्रीधर पाठक का, ठीक है, श्रीधर पाठक का संबंध है स्वच्छंदतावाद से। तो दोस्तों इस तरह से देखा अभी हमने स्वच्छंदतावाद से किसका संबंध है, श्रीधर पाठक से। अब आते हैं छायावाद, ठीक है, छायावाद से किसका संबंध है? जयशंकर प्रसाद से, ठीक है, जयशंकर प्रसाद से संबंध है छायावाद का, ठीक है, ध्यान रखें।
फिर है दोस्तों हालावाद, ठीक है, हालावाद से संबंध है किसका? हरिवंश राय बच्चन का। हरिवंश राय बच्चन का संबंध है हालावाद से। फिर है प्रयोगवाद, ठीक है, प्रयोगवाद से किसका संबंध है? तो दोस्तों अज्ञेय का। अज्ञेय प्रवर्तक माने जाते हैं किसके? प्रयोगवाद के, ठीक है। अज्ञेय का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय, ठीक है, ध्यान रखें। फिर है दोस्तों प्रपद्यवाद। प्रपद्यवाद कहो या नकेनवाद कहो, बात एक ही है, ठीक है। प्रपद्यवाद कहो या नकेनवाद कहो, बात एक ही है। प्रपद्यवाद या नकेनवाद से संबंध किसका है? तो दोस्तों नलिन विलोचन शर्मा, नलिन विलोचन शर्मा, केसरी कुमार और नरेश, ठीक है। फिर से सुनो, तीन व्यक्ति हैं, कौन कौन? नलिन विलोचन शर्मा, केसरी कुमार, केसरी कुमार या नरेश, इन तीनों का संबंध है किससे? प्रपद्यवाद या नकेनवाद से, ठीक है। लेकिन अगर ऑप्शन में नलिन विलोचन शर्मा आ रहा है तो फर्स्ट प्रायोरिटी आप नलिन विलोचन शर्मा को ही देंगे, ठीक है। प्रपद्यवाद या नकेनवाद, ध्यान रखें दोस्तों। फिर है मांसलवाद, ठीक है, मांसलवाद, इससे किसका संबंध है? तो दोस्तों रामेश्वर शुक्ल अंचल, ठीक है, रामेश्वर शुक्ल अंचल से संबंध, रामेश्वर शुक्ल अंचल का संबंध है दोस्तों मांसलवाद से, मांसलवाद, ध्यान रखें। तो इस तरह से देखा दोस्तों, अभी हमने मांसलवाद का संबंध किससे है? रामेश्वर शुक्ल अंचल से, ठीक है। फिर है कैप्सूलवाद, ये किसका है? तो दोस्तों ओमकारनाथ त्रिपाठी, ओमकारनाथ त्रिपाठी का है क्या? कैप्सूलवाद, ठीक है। कैप्सूलवाद से संबंध है किसका? ओमकारनाथ त्रिपाठी का, ध्यान रखें। फिर है दोस्तों, ध्यान से देखें, पाश्चात्य काव्यशास्त्र। पाश्चात्य काव्यशास्त्र अभी तक हमने पढ़ा संस्कृत काव्यशास्त्र, फिर पढ़ा हमने हिंदी काव्यशास्त्र, ठीक है। अब हम देखेंगे पाश्चात्य काव्यशास्त्र, ठीक है, यानी वेस्टर्न। तो वेस्टर्न फिलोसफी क्या है देखते हैं। औदात्यवाद, ठीक है, औदात्यवाद जिसका संबंध किससे है? लॉन्जाइनस से, ठीक है। हिंदी में जब आ जाते हैं ना तो कई सारे विद्यार्थियों को तो पता ही नहीं होता कि लॉन्जाइनस कौन है, अरस्तु कौन है, ठीक है, क्योंकि वहां तक वो पहुंच ही नहीं पाते, सिलेबस इतना ज़्यादा है, ठीक है। अगर जिन्होंने प्रॉपर क्लासेस ली हैं तो, तो उन्हें तो समझ में आएगा इजीली, अदरवाइज कुछ तो ऐसे हैं कि क्लास में आते भी हैं और पता नहीं रहता कि हो क्या रहा है वहाँ पे, ठीक है ना। तो खैर कोई बात नहीं, जब जागो तभी सवेरा, ठीक। तो कोई बहुत मुश्किल नहीं है दोस्तों, मेहनत करोगे तो कुछ भी चीज़ मुश्किल नहीं है, ठीक है।
एक बार में नहीं होगी, दो बार में नहीं होगी, तीन बार नहीं होगी, कभी तो होगी, ठीक है। तो हमेशा पॉजिटिव सोचिए, ठीक है। और ये आप ही के लिए है जिससे कि आप जल्दी से जल्दी चीज़ों को अचीव करें, क्योंकि आपको पेपर क्रैक करना है। पेपर क्रैक करने के लिए भी तरीके होते हैं, टेक्निक्स होती हैं, ठीक है। क्योंकि टाइम लिमिट बहुत कम होता है तो उसके अकॉर्डिंग ही हमें चीज़ों को मैनेज करना पड़ता है। तो ये जो आपके सामने वीडियोस आ रहे हैं ये सिर्फ पेपर क्रैक कराने के पॉइंट ऑफ व्यू से ही आ रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं दोस्तों, पाश्चात्य काव्यशास्त्र में औदात्यवाद का संबंध है लॉन्जाइनस से, लॉन्जाइनस से, ठीक है, ध्यान रखना। और तीसरी सती सदी ईस्वी के ये कवि हैं, वो सॉरी आचार्य हैं, कौन? लॉन्जाइनस, ध्यान रखें। यहाँ पे मैंने सभी के नाम अभी नहीं लिए हैं, ठीक है, बाकी बहुत सारे आचार्य हैं क्योंकि समय का थोड़ा अभाव है मेरे लिए, ठीक। लेकिन जितना पॉसिबल हो पा रहा है तो मैं आपके लिए कोशिश कर रही हूँ कि मैं चीज़ें प्रोवाइड कर रही हूँ, तो आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ें और कुछ अपने ढंग से भी चीज़ें करें, ठीक है। अगर समय मिले तो कमेंट बॉक्स में आप आगे की जो जो भी रह रहे हों आचार्य उनको जोड़ सकते हैं, ठीक है, ताकि दूसरों तक भी चीज़ें पहुँचें। तो औदात्यवाद का संबंध किससे है? लॉन्जाइनस से है, ठीक। फिर है दोस्तों, ध्यान से देखें, अस्तित्ववाद। अस्तित्ववाद का किस संबंध किससे है? तो दोस्तों सोरेन कीर्कगार्ड, सोरेन कीर्कगार्ड से, सोरेन कीर कीर्कगार्ड का है अस्तित्ववाद, ध्यान रखना, ठीक है, अस्तित्ववाद सोरेन कीर्कगार्ड, ठीक है। इनका समय क्या है? 1813 से 55, यानी 1855 होगा ये, ठीक है, 1813 से 55 तक का, ठीक है। समय पर अभी ध्यान ना दो, सिर्फ आप अपना नाम, इनका नाम याद रखो, यही काफी है, ठीक है। तो अस्तित्ववाद से किसका संबंध है? सोरेन कीर्कगार्ड का। फिर है मार्क्सवाद, ठीक है, मार्क्सवाद यानी कार्ल मार्क्स के नाम से पढ़ा था ये, ठीक है। ये जो कार्ल मार्क्स देख रहे हैं ना आप, कार्ल मार्क्स, ठीक है, इसीलिए कहा गया मार्क्सवादी विचारधारा, यानी जन पक्षधर सोच जिनकी होती होती है वो मार्क्सवादी विचारधारा के समर्थक होते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रख लें। तो मार्क्सवाद, मार्क्स मार्क्सवाद और कार्ल मार्क्स की एक बहुत अच्छी एक कोटेशन भी है कि दुनिया के मजदूरों एक हो, आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं है सिवाय जंजीरों के, है ना। तो मेरे को मतलब मुझे भी बहुत अच्छी लगती है ये कोटेशन, मतलब क्योंकि इन्होंने जो समाज का निम्न वर्ग है ना उसके पक्ष में इन्होंने अपनी विचारधारा रखी, ठीक है, जिसे हमने मार्क्सवादी विचारधारा के नाम से जाना। तो मार्क्सवाद का संबंध किससे है? कार्ल मार्क्स से है, नाम में भी पता चल रहा है। और इनका समय है 1818 से तिरासी तक, ठीक है, 1818 से तिरासी तक, ध्यान रखना।
तो दोस्तों अभी हमने देखा मार्क्सवाद का संबंध किससे है? कार्ल मार्क्स से है, ठीक है, ध्यान रखें। और इनका समय 1818 से तिरासी तक। फिर है मनोविश्लेषणवाद। मनोविश्लेषणवाद का संबंध किससे है दोस्तों? फ्रायड से, ठीक है, फ्रायड, सिगमंड फ्रायड। तो मनोविश्लेषणवाद का संबंध है फ्रायड से, जिनका समय है 1856 से उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी, ठीक है, 1856 से उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी, ठीक है, ध्यान रखें। और फिर है प्रतीकवाद। क्या? प्रतीकवाद, ठीक है, प्रतीकवाद के कौन ए, कौन है आचार्य? तो ये हैं जीन मॉरिशस, जीन मॉरियस, ठीक है, जीन मॉरियस। पर प्रतीकवाद ध्यान रखें, प्रतीकवाद से किसका संबंध है? जीन मॉरियस का। इनका समय क्या है? 1856 से 1910, 1856 से 1910, ठीक है। आप चाहें तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि कौन किसके शिष्य थे, ठीक है, पाश्चात्य काव्यशास्त्रों में कौन किसके शिष्य थे। अगर ये आप मेरे क्वेश्चन पेपर वाले वीडियोस भी देखेंगे तो उसमें आपको ये प्रश्न मिलेगा, ठीक है, तब आप समझ पाएंगे कि मैंने यहाँ पर ये वीडियोस क्यों रखे हैं, ठीक है। तो चाहे तो आप बता सकते हैं कि कौन, जैसे अरस्तु, सुकरात, कालरेज, है ना, इनके नाम अभी इस वीडियो में है नहीं, ठीक है, तो आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फिर है दोस्तों अभिव्यंजनावाद, अभिव्यंजनावाद, ठीक है, ध्यान रखना ये किसका है? बेन देतो क्रोचे, ठीक है, बेन देतो क्रोचे या बेनी देतो क्रोचे भी लिखा होता है कहीं कहीं, तो बेन देतो क्रोचे का है, क्रोचे याद रखें आप, ठीक है, तो क्रोचे का है अभिव्यंजनावाद, ठीक है, और इनका समय क्या है? 1866 से उन्नीस सौ बावन, ठीक है, 1866 से उन्नीस सौ बावन। फिर है दोस्तों बिंबवाद, ठीक है, बिंबवाद किसका है? तो दोस्तों T E Hulme, T E Hulme का है बिंबवाद, ठीक है, समय क्या है? अठारह सौ तिरासी से उन्नीस सौ सत्रह। बिंबवाद किसका, किसका है? टी, टी ई ह्यूम का, ध्यान रखें अठारह सौ तिरासी से उन्नीस सौ सत्रह, ध्यान रखें। तो दोस्तों इस तरह से हमारा ये वीडियो भी यहीं पे समाप्त होता है, वाद से संबंधित वीडियो। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।